नमो भारत दोस्तों, मैं Suryamit bhartiya. पिछले वीडियो में मैंने अशोक चक्र के 24 अर्थ बताए थे। आज मैं आप लोगों को यह बताऊंगा कि उन अर्थों को वर्तमान समय में हम सफल कैसे बनाएंगे। इसके लिए हमें सबसे पहले अपनी शिक्षा पद्धति पर कार्य करना होगा, क्योंकि शिक्षा ही केवल एक ऐसा माध्यम है जिससे हम इन 24 अर्थों को किसी व्यक्ति के जीवन में उतार सकेंगे। आज के समय में शिक्षा को मात्र नौकरी प्राप्त करने का संसाधन समझा जाता है। शिक्षा एक माध्यम है जिससे एक व्यक्ति समाज को, राष्ट्र को बेहतर बना सकता है। तो हमें इसके लिए अपनी शिक्षा प्रणाली को बदलना होगा। शाक्य मुनि ने कहा है कि किसी भी बात तो सच तभी मानना जब वे बात आपके तर्क और विवेक की कसौटी पर खरी उतरे। अन्य व्यक्तियों के सम्मुख आप उसका औचित्य प्रमाणित कर सको और वे मानव के कल्याण के लिए हो। अन्यथा की स्थिति में किसी भी बात को सीधे अमान्य कर देना चाहिए। उसे किसी भी परंपरा, सिद्धांत, मूल्य, भाग्य, भगवान, धर्म ग्रंथ, किताब, सभ्यता, संस्कृति को निसंकोच भाव से किंचित मात्र भी देर किए बिना सीधे त्याग देना चाहिए। हमें शिक्षा और नैतिकता को भी इसी तरह से विस्तृत दायरे में समझने की आवश्यकता है। नैतिकता का सही अर्थ यह होता है कि किसी इंसान को इंसान ही समझा जाए, उससे न कम और न ज्यादा। इसी तरह के विवेक समस्त प्रगतिशील मूल्य पूरक शिक्षण प्रशिक्षण हमारे बच्चों को प्रदान किया जाए तभी आसानी से संपूर्ण व समावेशी प्रगतिशील भारतीय समाज का निर्माण किया जा सकेगा। बच्चों में उनकी तर्क बुद्धि को विकसित करने में उत्कृष्ट सहायक की भूमिका का निर्वहन करना एक अच्छे माता-पिता एवं शिक्षक का प्राथमिक दायित्व है। इसके लिए हमारे विद्यालयों में पूरा माहौल संवैधानिक मूल्यों को बढ़ावा दिए जाने वाला ही बनाना पड़ेगा। इसका कोई दूसरा विकल्प नहीं है। संवैधानिक मूल्य से मेरा मतलब है समाज में समता, स्वतंत्रता, अपनापन तथा न्याय जैसे सार्वजनिक मानवीय मूल्यों को बच्चों में पैदा करना, उनका संरक्षण एवं संवर्धन करना है। आचार परक तथा आचरण परक शिक्षण का प्रशिक्षण अध्यापकों की सबसे बड़ी प्राथमिकता होनी चाहिए। शहीद Bhagat singh ने एक बार कहा था कि स्वतंत्र चिंतन और करुणा रहित आलोचना का होना व्यक्ति के प्रत्येक क्रांतिकारी चिंतन और परिवर्तन क्रियाकलाप के दो आवश्यक प्रस्थान बिंदु है। हमें अपने बच्चों को सिद्धांत और व्यवहार में एकरूपता बनाए रखने का प्रशिक्षण देना पड़ेगा। देश के विद्यार्थी को यह भली भांति समझना होगा कि वे इसलिए पढ़ रहे हैं जिससे वे राष्ट्र के स्वाभिमान व एकता को कायम रख सके। शिक्षा का उद्देश्य राष्ट्र का स्वाभिमान व एकता कायम रखना है। शायद आज सारे देश के विद्यालय में शिक्षा का उद्देश्य गायब है। केवल ज्ञान प्राप्त करना ही शिक्षा का उद्देश्य कैसे हो सकता है? उद्देश्यहीन शिक्षा की वजह से ही देश के नौजवान भटक गए हैं। इन्हीं कारणों से देश में जातीय, धार्मिक उन्माद, भाषाई, क्षेत्रीय ताकतें सर उठाने लगती है। राष्ट्रीयता युक्त शिक्षा दिए बिना देश का विकास संभव नहीं है। हमें इन्हीं बिंदु पर ध्यान देना है, तभी हम एक सही मायने में सफल हो पाएंगे। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। फिर आऊंगा नए विषय के साथ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकॉन को जरूर दबाएं। अगर मेरे वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।